So hello student, welcome to my YouTube channel VD Placement. आज हम लोग बात करने वाले हैं the working process of cement plant. Cement plant kaise kaam krta hai, कैसे सीमेंट बनता है एक सीमेंट इंडस्ट्री में, वो हम आज जानने वाले हैं। सो, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और इसको बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, बिकॉज क्योंकि आपको छोटे-छोटे स्टेप्स जो हैं वो समझ में नहीं आएंगे यदि आप इसको स्किप करते हो तो। सो, हम लोग इसमें पूरा देखेंगे कि कौन-कौन से वो स्टेप्स हैं एक सीमेंट बनाने के लिए हमको जो लगते हैं, मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट कौन-कौन से यूज़ करते हैं एक cement plant इंडस्ट्री में। चूँकि मैं छत्तीसगढ़ से बिलोंग करता हूं तो आपको एक छोटा सा नोटिफिकेशन देना चाहूँगा कि अभी छत्तीसगढ़ में दो तीन सीमेंट इंडस्ट्री है वो प्लांट एक्सपांशन कर रहे हैं, मतलब नए नए अभी यूनिट्स बढ़ा रहे हैं अपने, अ, सीमेंट इंडस्ट्री में। तो 2024 में जो है cement plant में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, फिटर्स की हायरिंग होने वाली है। तो यदि आप इसके अपडेट, प्रॉपर अपडेट चाहते हैं कि मुझे जनवरी में पता चले कि कब वैकेंसीज आ रही हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हैं, प्लस आप मेरे, अ, इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर सकते हैं और साथ ही साथ आप हमें चाहेंगे तो फेसबुक में भी फॉलो कर सकते हैं। सो, आप, आपके लिए बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ रहेगी कि 2024 में जो है cement plant में आप अपना अच्छा करियर बना सकते हैं। सो, चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं the working process of cement plant. तो सबसे पहले देखेंगे कि मेन स्टेप्स कौन-कौन से होते हैं एक सीमेंट बनाने के लिए एक सीमेंट इंडस्ट्री में। तो कोई भी चीज़ को बनाने के लिए हमको जनरली क्या चाहिए रहता है, Raw material. जैसे स्टील प्लांट में क्या होता है, स्टील प्लांट में हम जब स्टील डिज़ाइन करते हैं या फिर स्टील प्रोडक्ट बनाते हैं तो वहाँ पे हमें Raw material में लगता है स्पंज आयरन। वैसे ही यहाँ पे भी हमको कुछ Raw material लेने पड़ते हैं। वो Raw material के नाम में आने वाले, अ, इसके नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा कि कौन-कौन से Raw material लेते हैं। अ, तो सबसे पहला प्रोसेस आता है crush, quarrying and crushing of raw material. Second आता है raw mill homogenisation, third आता है क्लिंकराइजेशन, फोर्थ आता है सीमेंट ग्राइंडिंग, फिफ्थ वन है आपका पैकेजिंग। तो ये पांचों स्टेप्स हम लोग अभी आगे चल के पूरे देखने वाले हैं। सो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट है आपका quarrying and crushing of raw material. तो कौन सा से Raw material हम लोग जनरली cement plant में यूज करते हैं वो मैं बताता हूँ। फर्स्ट वन है आपका limestone, सेकंड आपका लेटेराइट, थर्ड है आपका सैंड। मैंने तीनों का डायग्राम आपको इसमें दिखाए हैं। फर्स्ट है आपका limestone, दूसरा है लेटेराइट, थर्ड है आपका सैंड। तो limestone जो होता है जनरली आपका चूना पत्थर जो मैं आप लोग सभी जानते हैं वो होता है limestone जो होता है, वो बड़े-बड़े चूना पत्थर होते हैं जो कि जनरली हम लोग माइन से लेके आते हैं, उसको खुदाई करके हम लोग जो होते हैं सीमेंट यार्ड में लाया जाता है। दूसरा आता है आपका लेटेराइट। लेटेराइट जो होता है वो रेड कलर की दिखती है, इसलिए इसको हम लोग रेटेलाइट बोलते हैं। इसका जो फॉर्मूला होता है एफ ई टू ओ थ्री होता है। थर्ड होता है सैंड। तो ये तीन चीज़ों को सैंड आप लोग और, अ, जनरली जानते होंगे, जो नदी वगैरह से ला, ला, लेके आते हैं वो होता है सैंड। तो जनरली जो Raw material में सीमेंट बनाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं वो होता है limestone, सेकंड है आपका लेटेराइट और थर्ड वन है आपका सैंड, जिसको silica बोलते हैं। ये तीन चीज़ों से जो होता है सीमेंट रेडी होता है। इसमें जो परसेंटेज रेशियो होता है, limestone की परसेंटेज कितनी होती है, लेटेराइट की परसेंटेज कितनी होती है, सैंड की परसेंटेज कितनी होती है, वो आने वाले स्टेप्स में आपको पूरा डिस्क्राइब करूँगा। इवन आपको मैं दिखाऊंगा कि कैसे cement plant में जो है सीमेंट रेडी होता है। सो, चलिए गाइस देखते हैं हमारा वर्किंग प्रोसेस। ये पूरा एक वर्किंग प्रोसेस का डायग्राम है जिसमें मैं पूरा आपको डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे जो होता है सीमेंट रेडी होता है। इसका थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूं बिकॉज क्योंकि अभी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में पांच पॉइंट्स बताए थे कैसे कैसे सीमेंट रेडी होता है। एक छोटा सा ओवरव्यू मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे कैसे एक सीमेंट जो होता है रेडी होता है। पहला आता है Quarrying limestone. मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि हम लोग क्या करते हैं, माइन से जो है जनरली Raw Material लेके आते हैं। उसमें हम लोग जनरली क्या कौन सा लेके आते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट लेके आते हैं, आपका चूना पत्थर ले लेके आते हैं। और उसको चूंकि चूना पत्थर जो होता है भारी मात्रा में बड़े बड़े होते हैं, उनकी जो साइज़ होती है वो बहुत बड़ी होती है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, छोटे छोटे पार्ट्स में आ, काटने के लिए, तोड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Crushing का यूज़ करते हैं, Crushing मशीन का यूज़ करते हैं, क्रशर का यूज़ करते हैं। इससे हम लोग क्या होता है, जो भी फाइन पार्टिकल्स में हमको जो भी रिक्वायर्ड शेप होती है वो हम लोग क्या कर लेते हैं, उसमें हमको मिल जाती है, Crushing करते हैं। तो हम लोग क्या किए, पहले फर्स्ट में हम लोग जो कैल्शियम बाइकार्बोनेट होता है, चूना पत्थर होता है, उसको limestone को हम लोग क्या करते हैं, आपका Crushing में लेके आते हैं, उसको क्रश करते हैं और उसको छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करते हैं। फिर आता है आपका storage and pre homogenization of raw material. इसमें क्या होता है, उसमें बहुत सारे चूना, चूना पत्थर का जो रेशियो होता है उसको प्रॉपर वे में, प्रॉपर रेशियो में लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्री होमोजिनेशन का प्रोसेस करते हैं। ये आपको आगे चल के बताऊंगा कि कैसे ये प्री होमोजिनेशन प्रोसेस होता है। फिर आता है आपका नेक्स्ट स्टेप होता है इसमें प्रोसेस में माइनिंग और सैंड। इसमें क्या होता है कि आ, दो बड़े बड़े बंकर्स होते हैं, उसमें क्या होता है iron ore और सैंड को रखा जाता है और वहाँ से अपना जो Raw Material है limestone उसको कैरी करते हैं। तो, तो यहाँ पे तीन चीज़ों को मिक्स कर रहे हैं। पहला मैंने बताया आपको limestone को जो हम लोग क्रश किया, होमोजिनेशन किया। उसके बाद आता है आपका iron ore, जो कि आपको दिख रहा होगा कि एक बड़ा सा साइलो, दो बड़े साइलो दिख रहे होंगे आपको डायग्राम में। एक साइलो में जो होता है iron ore है, दूसरे साइलो में है आपका सैंड। तो पहला मैंने limestone को क्रश किया, उसके बाद उसको होमोजिनेशन किया, उसको बाद क्या किया हमने, उसको एक लाइन कन्वेयर बेल्ट के हेल्प से उसको क्या करते हैं हम लोग रॉ मिल में डालते हैं। तो यहाँ पे आपका limestone, सेकंड आपका iron ore, थर्ड आता है आपका सैंड। इन तीनों चीज़ों को एक साथ एक कन्वेयर बेल्ट में क्या होता है मिला के प्रॉपर रेशियो में हम लोग कहाँ डालते हैं, रॉ मिल में डालते हैं। तो रॉ मिल में क्या होता है, रॉ मिल में जो है इसको प्रॉपर रेशियो में लाया जाता है और इसको जो होता है छोटे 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 पार्ट्स में आपका डिवाइड करते हैं, तोड़ते हैं। तो रॉ मिल में जनरली क्या होता है, आपका iron ore, सैंड और आपका limestone तीनों को जो होता है प्रॉपर रेशियो में लाया जाता है, इसका होमोजिनेशन किया जाता है। फिर आपका ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ सिर्फ थोड़ा छोटा सा एक ओवरव्यू है, इसका पूरा मैं डिटेल्स में हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं।
फिर आपका आता है फिल्टर, फिर आता है आपका raw mill होमोजिनेशन। जैसे मैं आपको बताया कि तीनों को प्रॉपर रेशियो में मिलाने के लिए होमोजिनेशन करना पड़ता है इसमें। उसके बाद आता है आपका प्री हीटर। प्री हीटर में क्या होता है, एक्चुअली इसका मेन पर्पस जो होता है प्री हीटर, आपको नाम से पता चल रहा है कि प्री हीटर थोड़ा सा पहले हीट करना। तो क्या होता है kiln में चूंकि हम लोग जब इस raw material को भेजते हैं, इसमें जो इम्प्योरिटीज़ होती है उसको दूर करने के लिए, तो उसको kiln में चूंकि हमको क्या रहता है हाई टेम्परेचर हीट देना पड़ता है। तो मैं क्या करता, यहाँ पे क्या किया जाता है कि kiln में raw material को डालने से पहले थोड़ी सी हीट कर दी जाती है ताकि kiln में हमको ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े। जैसे कि इसमें मान के चलो कि मेरे को kiln में 800 डिग्री सेंटीग्रेड का अगर मुझे टेम्परेचर चाहिए तो मैं क्या करूँगा कि प्री हीटर में जो एक फॉर एग्जांपल लेके चल रहा हूँ कि ये 800 डिग्री सेंटीग्रेड अगर हीट करना है तो मुझे क्या करना चाहिए, 200-300 डिग्री सेंटीग्रेड में अगर पहले से मैं क्या करूँगा raw material को हीट कर दूंगा तो kiln में मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, इसलिए इसका प्री हीटिंग, प्री हीटर जो होता है वो लगाते हैं। फिर आपका आता आपका आता है यहाँ से अपन क्या करेंगे, kiln में raw material को डालेंगे। Raw material जो होगा वो clinker फॉर्म में आ जाएगा। Clinker फॉर्म में आपका क्या आ जाता है raw material. यहाँ पे जो मैंने raw mill जो बोला था मैंने आपको, limestone, iron और सैंड, ये जो होता है clinker फॉर्म में आता है। Clinker फॉर्म को क्या करते हैं, फिर एक साइलो में जो है आपको कलेक्ट करते हैं। इस साइलो को, इस साइलो में कलेक्ट करने के बाद में इसके जो मिक्सचर होता है उसको हम लोग क्या करते हैं, उसमें कुछ जो जो एडिटिव एडिटिव्स जो होते हैं मिलाने रहते हैं उसको मिला देते हैं। जो भी हमको रेशियो चाहिए रहता है एक सीमेंट में वो हम लोग इसमें मिला देते हैं। उसके बाद इसको कहाँ डालते हैं, सीमेंट मिल में डालते हैं। सीमेंट मिल में डालने के बाद में सीमेंट मिल में चूंकि क्या होता है clinker फॉर्म में बन गया। Clinker फॉर्म में बनने के बाद में क्या होता है, इस clinker को भी और थोड़ा सा बारीक अपने को पीसना पड़ता है, छोटे एकदम बारीक, जैसे सीमेंट जो रहता है एकदम फाइन पार्टिकल्स में होता है, वैसे ही सीमेंट मिल में क्या होता है clinker को छोटे छोटे पाउडर फॉर्म में क्या होता है कन्वर्ट करना रहता है। इसलिए हम क्या करते हैं इसको सीमेंट मिल में डालेंगे। सीमेंट मिल में डालने के बाद इसको सीमेंट स्टोरेज में डालेंगे। सीमेंट स्टोरेज में जनरली क्या होता है, इसमें कुछ मात्रा में ऐश मिलाया जाता है सीमेंट में, तो वो देखा वो किया जाता है। यहाँ पे आपको तीन बड़े बड़े साइलो दिख रहे होंगे, उसमें क्या होता है कि जो साइलो बंकर्स होंगे उसमें क्या होगा कि प्रॉपर ऐश, उसमें जो जितनी मात्रा में हमको ऐश चाहिए रहती है वो ऐश मिलाते हैं, और उसमें जो सीमेंट रहता है, जो clinker जो रहता है वो रहता है। तो इन तीनों के जो भी मिक्सचर्स होते हैं उनको जो है प्रॉपर वे में मिला के इसको हम लोग पैकेजिंग फॉर्म में पैकेजिंग के लिए भेज देते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस है, ये ओवरव्यू है। अभी इसका मैं डिटेल्स में आपको बताऊंगा कि कैसे ये पूरा प्रोसेस जो होता है वो कंप्लीट होता है। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप।